डा से डर और डा से Dear Sir. जी हाँ दोस्तों, डर को खत्म करेंगे और Deep Water इस चैप्टर का भी डर खत्म करेंगे। कहानी है एक शख्स की जिसको पानी से बहुत डर लगता था, क्योंकि बचपन में कुछ ऐसे हादसात हुए थे जिसकी वजह से डर बैठ गया था पानी का। और फिर जवानी में भी यही कहानी हुई कि डर नहीं निकला। फिर एक दिन एक फैसला किया कि मैं अपने इस डर को निकालूंगा, पानी के डर को निकालूंगा। एक ट्रेनर को हायर किया, प्रैक्टिस करी, पानी में तैरना सीखा और स्विमिंग सीखने के बाद दुनिया भर में तैराकी करी और अपना पानी का डर निकाल डाला। ये कहानी है विलियम डगलस की, जो कि एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्लास ट्वेल्थ के लिए। Deep Water इसका नाम है, जो कि इनकी खुद की, ये भाई साहब जो है विलियम डगलस, इनकी खुद की एक ऑटोबायोग्राफी है मेन एंड माउंटेन्स, उसमें से लिया गया है। बहुत सिंपल सी कहानी है, आइए मजेदार अंदाज से समझा देता हूं। वीडियो पूरी देखना और एग्जाम में जो जो बातें मैं बताऊं वो लिखकर जरूर आना। कहानी तो मैंने शॉर्ट में आपको समझा दी, अब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस चैप्टर को देखते हैं। आपके सामने मैंने पहले से ही कुछ वर्ड्स ऐसे निकाल दिए हैं जो आपको इस चैप्टर को पढ़ते हुए याद रखने, आपको पता होना चाहिए उन वर्ड्स का मीनिंग। जिसको जरा भी english नहीं आती वो भी इन वर्ड्स को समझ सकता है, याद रख सकता है। आओ चलो घोल के इसको पी लेते हैं। फियर, फियर मतलब क्या होता है? डर होता है, हम सबको ही पता है, तो ये कोई लंबी चौड़ी इसमें बात नहीं थी। और क्या है, और क्या कॉन्कर, कॉन्कर करना, ये बार बार क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। आपका कोई unseen passage, seen passage in fact जो होता है वो हो सकता है जिसमें कॉन्कर वर्ड यूज हो। कॉन्कर का मतलब क्या होता है? किसी चीज पे जीत हासिल कर लेना, काबू पा लेना, इसका मतलब ये होता है। फोबिया, फोबिया मतलब भी डर ही होता है, पानी का डर यानी फियर ऑफ वाटर या फोबिया ऑफ वाटर, इस तरह से। ड्राउन, ड्राउन मतलब होता है डूबना, किसी को डुबा देना या डूब जाने को क्या बोलते हैं? ड्राउन करना। वर्ड इंपॉर्टेंट, इस चैप्टर से रिलेटेड वर्ड है। विल पावर मतलब जो आपका दृढ़ निश्चय होता है, आपका डिटर्मिनेशन होता है, उसे कहते हैं विल पावर, आपकी खुद की जो अंदर की शक्ति होती है। डिप्राइव करना, किसी चीज से महरूम रखना। आपने एक वर्ड सुना होगा महरूम रखना, मतलब वो चीज ना मिलना, उस चीज का ना मिल पाना, उसके लिए वर्ड यूज होगा डिप्राइव। याद रखना है, घोल के पीने। इनहेल मतलब सांस अंदर लेना, एक्सहेल मतलब सांस बाहर छोड़ देना। टेरराइजिंग, किसी चीज का आतंक फैल जाना, डर फैल जाना। और ब्रीद मतलब सांस लेना, पता ही है आपको, ब्रीद करना, ठीक है। ये वर्ड्स ये याद रखने, दिमाग में हल्के फुल्के से याद रखनी है आपको, क्योंकि इस चैप्टर से रिलेटेड ये वर्ड्स है। आइए दोस्तों, अब इसका एक ऐसा मैंने लॉन्ग आंसर आपके लिए लिखा है जो आपको इस चैप्टर के हर क्वेश्चन को करने में हेल्प करेगा। बहुत मजे से हम उसको समझ लेते हैं। चलो जी, क्या है इस चैप्टर की कहानी, जल्दी से बता दो ना सर। बहुत सिंपल लैंग्वेज है यार, रटने की जरूरत नहीं है, बहुत छोटे छोटे वर्ड्स है। आओ देखते हैं। The writer tells about his fear of water. Writer क्या बताता है इस कहानी में? अपने फियर ऑफ वाटर के बारे में बताता है, जो पानी का डर उसको था उसके बारे में बताता है। तो सिंपल सी लैंग्वेज है क्या, the writer tells us the fear of water या his fear of water, okay, and how he conquered it. Conquered important word है कि वो अपने फियर को कैसे उसने कॉन्कर किया, यानी उस पर कैसे काबू पाया, जीत हासिल की। When he was 3 और 4 इयर्स ओल्ड, जब वो 3 या 4 साल का था, जो हम कहानी देख रहे हैं क्या है, 3 या 4 साल का था। फिर क्या हुआ, he would go to the beach in California, वो अपने पिता के साथ बीच पर जाता होगा। तो ये वुड क्यों आया, ऐसे मान लो कि विल की तरह इस्तेमाल हुआ। He would go to the beach, वो कहां जाता होगा, बीच पे जाता होगा, अमेरिका में, इंग्लैंड में, इन जगहों पे जो बाहर की कंट्रीज है वहां तो बीचेस होते हैं ना, अच्छे अच्छे बीचेस होते हैं, साफ सुथरे, वहां अपने बच्चों को लेके जाते हैं। ऐसे राइटर को भी लेके जाते थे उसके फादर जब वो 3-4 साल का छोटा सा बच्चा था। फिर क्या हुआ, Uh, he would go to the beach in California, America के अंदर है कैलिफोर्निया, यूएस के अंदर, with his father. The waves knocked him down and swept over him. अच्छा वर्ड है, वेव्स ने क्या किया, उसको नॉक्ड हिम डाउन कर दिया, नॉक डाउन कर दिया, मतलब पानी आया और उसके ऊपर एकदम गिर गया, तो वो गिर पड़ा। और फिर क्या हुआ, स्वेप्ट ओवर हिम, उसके ऊपर से होके चली गई, क्योंकि छोटा बच्चा था, लहरों का जो बहाव था वो तेज था और वो गिर गया। तो वर्ड इंपॉर्टेंट कौन सा याद रखना है, बस नॉक ही तो याद रख लेना। नॉक मतलब किसी को हिट कर देना, मार देना, और स्वीप कर देना मतलब ऊपर के ऊपर, उसके ऊपर चले जाना, ठीक है, स्वेप्ट ओवर हिम। आगे बढ़ जाते हैं, ही गॉट फ्राइटेंड। फ्राइटेंड मतलब क्या होता है, डरना। वो क्या हो गया, फ्राइटेंड हो गया, डर गया। He got frightened and a fear of water developed in his mind, और उसके दिमाग में पानी का डर बैठ गया, पैदा हो गया। अब क्या हुआ, अ फ्यू इयर्स लेटर, कुछ साल बाद, he joined YMCA swimming pool. YMCA important word है, उसने क्या ज्वाइन किया, एक स्विमिंग पूल ज्वाइन किया। तब तकरीबन इसकी उम्र 13-14 साल रही होगी। Where he was thrown into the pool, उसको क्या कर दिया, पूल के अंदर थ्रो कर दिया या उठा के फेंक दिया, पुश कर दिया। आप भी करते हो ना अपने दोस्तों के साथ ऐसे तो उठा उठा के फेंकते हो ना पानी में, ऐसे ही राइटर के साथ हुआ कि उसको ना एक बड़ा सा लड़का आया जो कि मुस्टंडा सा 18 साल की उम्र का लग रहा था। मैंने 18 लिख दिया आपको याद दिलाने के लिए कि वो लड़का कितनी उम्र का लग रहा था, प्रोबेबली 18 ईयर्स ओल्ड लग रहा था वो, और जो कि मस्कुलर था, मोटा तगड़ा ताजा बच्चा था, और उसने इसको उठाया और उसको पुश कर दिया किसके अंदर, पूल के अंदर। अब इसको तो तैरना आता नहीं था, तो क्या हालत हुई होगी राइटर की? भाई राइटर की हालत ये हुई कि he tried hard to come up, उसने ऊपर आने की कोशिश करी बहुत, but he could not do so, वो नहीं कर सका। It he all it almost drowned him, इसने लगभग उसको डुबो ही दिया था, वो लगभग पानी में डूब ही गया था। फिर क्या हुआ, ही एक्सपीरियंस्ड डेथ क्लोजली, उसने मौत को बहुत करीब से देखा था, क्योंकि उसने बहुत कोशिश करी हाथ पैर मारे के ऊपर आ जाए, उसके उसने पैर जब चला रहा था ना कि किसी तरह ऊपर आ जाऊं, लेकिन उससे कोई फायदा हो नहीं रहा था। उसने फाइनली अपने हाथ पैर छोड़ दिए थे कि ठीक है अब तो मैं मर ही गया। और जब उसकी आंख खुलती है तो वो देखता है कि उसे ना लिटा रखा है और वो उल्टी कर रहा है, लेकिन उसे बचा लिया गया था। उसके आसपास लोग मौजूद थे और सब कह रहे थे यार तुमने बच्चे के साथ गलत मजाक किया, बच्चा मरते मरते रह गया। ये कहानी हुई थी, समझ पा रहे हो? इसमें कुछ मुश्किल था नहीं, थोड़ा सा रिवाइंड करें, हाँ जल्दी से करते हैं। ये कहानी है एक पानी के डर से राइटर की, पानी से बहुत डर लगता था बचपन में, 3-4 साल का था, कैलिफोर्निया में, he was in California at the beach, beach पर था फादर के साथ।
वेव्स आई, स्मैश किया, नॉक किया उसको, राइटर को, और उसके स्वैप ओवर होके चली गई, चली गई, स्वेप्ट ओवर कर दी गई। उसके बाद कुछ साल बाद वो वाईएमसीए पूल ज्वाइन किया, एक बिग बॉय आया 18 साल का, उठाया, टॉस किया, पुश किया, थोड़ा किसके अंदर, पूल के अंदर। Writer was almost dead. Is it, is it clear? मुश्किल था? कोई मुश्किल नहीं था, रटने की जरूरत है नहीं सर, मजा आ रहा है, जल्दी आगे की कहानी बताओ। आगे की कहानी देखते हैं। He had developed, uh, phobia of water, उसको पानी का फोबिया हो चुका था, पे-, उसके दिल में डर बैठ गया था बहुत ज्यादा। It deprived him, important word है, डिप्राइव का मतलब क्या बताया था मैंने? हाँ, डिप्राइव का मतलब किसी चीज से महरूम रखना, वो चीज उसको ना मिलना। तो डिप्राइव हो गया था किससे? The joy of canoeing, boating and swimming. अब भाई पानी का डर है, क्या समुद्र में उतरोगे, स्विमिंग करोगे? स्विमिंग आती नहीं, पानी से डर लग रहा है, स्विमिंग करोगे? आप कैनोइंग भी नहीं कर सकते और आप बोटिंग भी नहीं कर सकते। उसके अंदर ये डर बैठ गया था, जिसकी वजह से वो डिप्राइव हो गया था, महरूम रह गया था, उसको वो सुख, वो मजे नहीं मिल पा रहे थे जो वो हासिल कर सकता था। So he decided, what did he decide? So he decided to overcome his fear. उसने फैसला किया कि अपने डर से ओवरकम करेगा, अपने डर से छुटकारा पाएगा। अब उसके लिए उसने क्या किया? कुछ तो किया होगा। He got an instructor and started learning swimming. उसने एक इंस्ट्रक्टर रखा और स्विमिंग सीखनी शुरू कर दी। The instructor put a belt around him and he and a rope attached to it. अब इंस्ट्रक्टर ने क्या करा, उसके ना एक बेल्ट बाँध दी और एक रोप बांधी और एक पुली के जरिए अपने हाथ में रोप पकड़ ली। अब जैसे जैसे वो ढील छोड़ता था, राइटर ऐसे पानी में तैरता जाता था और जैसे वो नीचे को जाने लगता था उसको खींच लेता था, मतलब कंट्रोल तरीके से वो उसको, अ, उसको तैराकी या स्विमिंग सिखाना शुरू कर दिया। किसको? विलियम डगलस को। कौन है वो? हमारा नरेटर है, ऑथर है। उसको डर किसका है? फोबिया किसका है? वाटर का। वो डिप्राइव किन किन चीजों से है? बोटिंग से, कैनोइंग से और स्विमिंग से। वो क्या फैसला करता है? ओवरकम करने का। किससे? फियर ऑफ वाटर से। क्या रटोगे? अब भी रटोगे? क्या लिख नहीं पाओगे मेरे बच्चे? मैं हाथ पकड़ के लिखवा रहा हूं आपका, लिखोगे ना एग्जाम में? बिल्कुल लिखेंगे। आगे आ जाते हैं। अब, अब क्या होता है? He taught how to put his face, how to put his face under water. वो उसको सिखाता कैसे अपना पानी, पानी के अंदर फेस रखना है, how to inhale, how to exhale, सांस कैसे लेनी है, सांस ऊपर आके छोड़नी कैसे, ये सारी चीजें इंस्ट्रक्टर किसको टीच करता है? विलियम डगलस को। The author repeated the exercise hundreds of times. Practice makes a man perfect. जितनी प्रैक्टिस करोगे उतने अच्छे हो जाओगे। सौ दफा जो हमारा राइटर है वही प्रैक्टिस करता है सारी चीजों की। He practice 5 days a week, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रखना, एग्जाम में लिख के आना कि हफ्ते में 5 दिन वो एक्सरसाइज करता है, ये प्रैक्टिस करता है स्विमिंग की, और 1 घंटा ईच डे। ठीक है जी। Finally William had learned swimming but he was not satisfied.
उसने फाइनली छह महीने बाद, तकरीबन अक्टूबर का महीना था, उसका जो ट्रेनर होता है, इंस्ट्रक्टर, उससे कहता है अब आप स्विमिंग सीख चुके हो, you can swim, you can swim alone, अब आप अकेले ही स्विमिंग कर सकते हो। बट उसको ना अब भी सेटिस्फैक्शन नहीं था, उसे लगता था नहीं अभी भी मैं शायद मजा नहीं आया, अभी मैं और अच्छा सीख सकता हूं। तो वो क्या करता है, he went to different lakes and islands. At last he repeated the feat of Doug Corcoran by diving in the warm lake and swam across. उसको ना तब भी सेटिस्फेक्शन नहीं था, तो क्या करता है वो बहुत जगह लेक्स के अंदर, झीलों में जाता है, आइलैंड्स पे जाता है और अपनी तैराकी करता है, लंबी लंबी अपनी स्विमिंग करता है। और फाइनली वो क्या करता है, एक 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 एक, एक बंदा है जिसका नाम है डॉग कॉर्परन, इन्होंने एक स्विमिंग में रिकॉर्ड बनाया था कि इन्होंने एक वार्म लेक में छलांग लगाई थी, वहां से स्विमिंग करी थी और पूरा उसको पार करके निकल गए थे। तो वहां पे वही चीज ये भी रिपीट करता है, उस अचीवमेंट को हासिल करता है हमारा राइटर विलियम डगलस। और फिर क्या होता है, फिर क्या होता है जी, he had overcome his baseless fear of water. और उसको तब एहसास होता है कि जो उसने खामखा अपने मन में पानी का डर बना रखा था उससे उसको छुटकारा मिल गया है। तो क्या हो गया है, ओवरकम कर गया है। ओवरकम मतलब छुटकारा पा लेना, किसी चीज पे जीत हासिल करना, काबू कर लेना। ही रियलाइज्ड, अब वो रियलाइज क्या करता है, that death is peaceful and and it is the fear of death that is terrorizing. कि मौत में तो मजा है, मौत में तो शांति है, ये जो मौत का डर है ये आतंकित है, ये डरावना है। रूजवेल्ट का कोट है, all we have to fear is fear itself. इसी बात को राइटर विलियम डगलस भी अपनी बुक के अंदर कोट करते हैं कि भाई हमें ना जितना डर लगता है असल में चीजों से, जितना हम खौफ खाए बैठे रहते हैं, उससे ज्यादा अगर हमारे अंदर डेडिकेशन है, विल पावर है, गट्स, गट्स है हमारे अंदर, तो हम उस पर काबू पा लेंगे। तो हमें डर से नहीं डरना है, बल्कि उस पर काबू पाना है। मौत इतनी मुश्किल नहीं है, मौत का कोई डर नहीं है जितना मौत के डर से हमें ज्यादा डर लगता है। तो ये सारी बातें विलियम डगलस ने बताई। कुल मिला के मोटा मोटा इसमें यही समझाया गया है कि कैसे उन्होंने अपने डर पे काबू पाया। तो एक स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पढ़ाई से डर लगता है, आपको एग्जाम से डर लगता है, आपको किसी सब्जेक्ट से डर लगता है, तो आपको डरना नहीं है, उस पर काबू पाना है, उस डर से काबू पाना है। अब मैं शॉर्ट में ना आपको समअप कर देता हूं, इतना बड़ा चैप्टर सर याद कैसे होगा? अरे देखो ना मेरे बच्चों कैसे मजे से याद करोगे, आओ देखते हैं। भाई शुरुआत होती है कैलिफोर्निया से। मेन पॉइंट जो याद रखना है, कैलिफोर्निया में कितनी उम्र थी? तीन चार साल उम्र थी, फादर के साथ बैठे हुए थे, बीच पे मस्ती काट रहे थे। फिर क्या हुआ, वेव्स आई, किक करी, हिट करी, नॉक करी और उनके ऊपर से होके निकल गई। पहला ये हुआ। फिर वाईएमसीए पीएल पूल ज्वाइन किया। उसके बाद क्या हुआ, एक बड़ा बिग बॉय आया, उसने उठाया और पुश कर दिया पूल के अंदर। फिर क्या हुआ, अक्टूबर में कुछ कुछ महीने बाद, फ्यू इयर्स लेटर, कुछ साल बाद, फिर क्या हुआ, एक अक्टूबर में फिर कुछ साल बाद उन्होंने क्या करा भाई, अपने काम ओवरकम करने के लिए फियर को एक इंस्ट्रक्टर, स्विमिंग सीखने के लिए इंस्ट्रक्टर को हायर किया। अब इंस्ट्रक्टर ने क्या किया, इंस्ट्रक्टर ने एक बेल्ट बांध दी, रोप हाथ में पकड़ी, इनहेल करना सिखाया, एक्सहेल करने सिखाया, हफ्ते में पांच दिन प्रैक्टिस कराई, एक एक घंटा, और ऐसा छह महीने तक चला। और फिर फाइनली वो सीख गए। Five days week taught, exhale inhale, repeated exercise hundreds of times. ये करने के बाद क्या हुआ, फाइनली वो सीख गए और फिर उन्होंने लेक वेंटवर्थ में वहां पे डॉग कॉर्परन की फीट को अचीव किया। इसके अलावा तो कुछ नहीं है कहानी, बस खत्म हो गई कहानी।
ये शॉर्ट में समझने के लिए आपके लिए मैंने लिख दिया है, कोई टेंशन नहीं है। एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं, एनसीईआरटी क्वेश्चन है, वो सारे वो सब कहीं ना कहीं इसमें आपके कवर हो जाते हैं। अगर एक दो क्वेश्चन कहीं इधर उधर के दिखते हैं ना, तब भी आपको भी स्टोरी पता है। अगर कोई बाहर से भी क्वेश्चन आता है आपसे कंपैरिजन करने को कहता है कुछ भी, तो आपको पता है ना कि ओवरकम करना है फियर का, ये था फोबिया था वाटर का, कैसे किया, इंस्ट्रक्टर रखा, मेहनत करी, ये सारी चीजें आप उसमें लिख सकते हो। कुछ क्वेश्चन देखते हैं अभी एनसीईआरटी के, और जो रिपीटेड क्वेश्चन है वो सारे आपके साथ में डिस्कस करूंगा, जिनके आंसर इसी लॉन्ग आंसर में जो मैंने आपको कराया उसमें छुपे हुए हैं। क्वेश्चन इस पे फियर का ही आने वाला है। तो पहला सवाल है, why was Douglas determined to get over his fear of water? इतने डिटरमिन क्यों थे डगलस फियर ऑफ वाटर, जो पानी का डर है उसको खत्म करने के लिए? क्योंकि भाई जो उन्होंने रिजर्व की बात की गई थी कि भाई all we have to fear is fear itself, भाई हमें सबसे ज्यादा डर से डरना चाहिए, इसलिए वो उसको ओवरकम करना चाहते थे, सीधी सी बात है। How did the instructor build a swimmer out of Douglas? भाई इंस्ट्रक्टर ने कैसे स्विमर बनाया, सब सारी बातें बताओ ना, क्या किया था, इनहेल किया था, एक्सहेल करना सिखाया था, रोप से पकड़ के बेल्ट से बांध दिया था, वो सारी चीजें इसमें आ जाएंगी। कौन सा बहुत बड़ा इसमें अजीब सा लिखना है हमें, है ना। आगे देख लेते हैं, how did Douglas make sure that he conquered the old terror? उन्होंने कैसे श्योर किया कि भाई अब उन्होंने जो पुराना क-, वो था ओल्ड टेरर, पुराना टेरर था, उसको कॉन्कर कर लिया, हासिल, अ, उस पर काबू पा लिया। भाई उन्हें सेटिस्फेक्शन नहीं होता, फिर क्या किया था उन्होंने, क्या किया था भाई, वही डॉग कॉपरन की वो जो फीट थी उसको अचीव की थी, बहुत सारे आइलैंड्स में जाके तैराकी करी थी, वो सारी चीजें आ गई। सर कितना लिखना है, कितनी लाइंस लिखनी है? अगर शॉर्ट में है भाई 3 नंबर का क्वेश्चन है तो थोड़ा कम है, अगर लंबा है, लॉन्ग है तो उसमें पूरा का पूरा लिखना, ज्यादा लिख देना, देख लेना कि कितने नंबर का क्वेश्चन आया। शॉर्ट में है आप पूरा पेज लिख के आ रहे हो, कोई फायदा नहीं है। लॉन्ग आंसर है, कुछ समझ में नहीं आ रहा ना, ये पूरी कहानी लिख के आ जाना, छोड़ना मत, ठीक है। कुछ और क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए वो भी आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं। बाकी 11th क्लास की लाइव रिवीजन मैं कराऊंगा यहीं पर खड़े होके, कोई डाउट आएगा इंस्टाग्राम पे आप मुझसे पूछ सकते हो, Dear Sir काशिफ की आईडी पे पर्सनली मैं आपको रिप्लाई करता हूं। Why did Douglas decide to go to the YMCA pool to learn swimming? भाई क्यों गया था स्विमिंग सीखने के लिए? भाई सीधी सी बात है सर, उसको पानी का डर था, वो अपने फियर ऑफ वाटर से बचना चाहता था, क्योंकि वो एंजॉय नहीं कर पा रहा था। किस किस चीज से डिप्राइव था? बोटिंग से, स्विमिंग से और कैनोइंग से, है ना। याद हो गया सर, याद हो गया सर, दोबारा देखने की भी जरूरत नहीं है। इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाने हैं, इसके अलावा बहुत ज्यादा आपका आएगा नहीं। What were Douglas initial thoughts when he was pushed into the pool? जब उसे पानी में डुबो दिया गया, जब उस बच्चे ने धक्का मारा था स्ट्रॉन्ग बॉय ने, तो उसकी क्या इनिशियल थॉट्स थे? बड़ा खुश हो रहा होगा, मजे मार रहा होगा। नहीं नहीं, he was trying very hard to come up, he was, uh, he was doing his best but he could not do so. ये सारी चीजें आ जाएंगी। कुछ डेप्थ में लिखना चाहते हो, अगर इधर उधर का बचा है तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, जो भी सैंपल पेपर आपके पास अवेलेबल है उसके क्वेश्चन देखना। ये चैप्टर तो आपको बहुत पक्का हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। What handicap did Douglas suffer from, how did he overcome that? ये एग्जाम में बार बार आए हुए क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, ये, ये मैं अपनी तरफ से नहीं लिख रहा, ये सीबीएसई के क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो भाई डगलस किसी चीज से हैंडीकैप था भाई, उसको फियर ऑफ वाटर था, he, he could not swim, he could not, uh, go on boating, ये सारी चीजें वो नहीं कर सकता था। That's why he wanted to overcome his fear of water. So दोस्तों अभी के लिए इतना ही, चिंता मत करो, कौन सा चैप्टर नेक्स्ट है ये मुझे कमेंट में बता दो। लाइक नहीं किया वीडियो को तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो अपने साथियों के साथ। मैं हूं आपके साथ एग्जाम तक और एग्जाम के बाद भी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ।